Hello and good morning everybody, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं संदीप कुमार आप सभी के सामने आज फिर से लेकर हाजिर हूँ स्टडी टिप्स यूट्यूब चैनल के माध्यम से Verbal Reasoning का चैप्टर, जिसमें आज हम लोग पढ़ेंगे Coding and Decoding। जी हाँ, अगर आप तैयारी कर रहे हैं SSC, GD, CGL, CHSL, RRB, NTPC और GROUP D जैसे सरकारी एग्जाम्स को क्रैक करना चाहते हैं और आप लोग तैयारी कर रहे हैं इसका, तो ये पूरा सेशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो बने रहिए हमारे साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Coding Decoding का चैप्टर को। तो Coding and Decoding होता क्या है, देखिए अगर आप पॉइंट वाइज अगर देखेंगे इसको और समझेंगे तो ये होता क्या है। कोडिंग और डिकोडिंग एक प्रकार का निर्देश, दिशा निर्देश होता है, उसका एक सिस्टम होता है, ठीक है, जिसमें कोई भी सीक्रेट या गुप्त रूप से सूचना को आदान प्रदान किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि मुझे कोई मैसेज किसी और को देना है, लेकिन एक गुप्त रूप से, यानी कि लोग सुने भी तो उसको समझे ना, तो उसमें हम लोगों ने कोडिंग और डिकोडिंग का यूज़ किया गया। तो जैसे मैं अल्फ़ाबेटिकली बोलता हूँ ए वन टू ऐसे करके कुछ बोल दिया, या A one two B three C ऐसे करके कुछ बोल दिया, तो उससे क्या हो गया कि ये कोडिंग हो गया कि मुझे बोलना क्या है कि तो जो इसका मतलब समझेंगे सिर्फ उन्हीं को पता चलेगा कि इसका कोड वर्ड होगा क्या, है ना। अर्थात कहे जाने से ऐसे कुछ कहा जा सकता है कि एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति को जब संवाद भेजता है या मैसेज भेजता है तो दूसरा इसको ग्रहण करता है। सिर्फ कोडर ही और डिकोडर ही जान पाएगा कि क्या भेजा गया है और क्या रिसीव करके उन्हें क्या समझना है, ठीक है, तीसरा कोई उसको समझ नहीं पाएगा। तो यही तक, तकनीक, सिस्टम और प्रक्रिया को हम लोग Coding Decoding बोलते हैं। इसमें नंबरिंग्स, इसमें अंग्रेजी का जो वर्णमाला अक्षर होता है उसको लिया जाता है, तो ये सब थोड़ा सा याद करने की ज़रूरत होता है, तो वो हम लोग याद कर लेंगे। अभी कुछ ही सेकंड में आप लोगों को ये सारा tricks एंड टिप्स पता चल जाएगा। किसी अर्थपूर्ण शब्द को विशेष नियम के अनुसार अर्थविहीन शब्द, अक्षर या अंक में परिवर्तन करने की विधि को ही कोडिंग कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे S A N T O S H Santosh का मुझे कोडिंग करना है, तो आप इसको T Z M G L H S या फिर इस भाषा में या फिर इस भाषा में या फिर अन्य तरीके से आप इसको कोडिंग कर सकते हैं। तो जो आप अपने अकॉर्डिंग समझ रहे हैं आप उसको कर सकते हैं। और डिकोडिंग सिर्फ उसी अर्थ को फिर से निकाल देना होता है, ओके। उसी शब्द का अर्थ जो आपने कोडिंग करके किसी को भेजा हो वो उसको डिकोड करके समझ ले तो वो डिकोड हो गया, ठीक है, यानी कि उसका अर्थ निकाल ले।
ओके, तो इसको कैसे हम लोग याद रखते हैं, तो उसके लिए जो अंग्रेजी के वर्णमाला होता है उसको थोड़ा सा हमें याद रखना पड़ेगा। तो टोटल 26 अक्षर होते हैं अंग्रेजी वर्णमाला में। तो उसको अगर हम लोग क्रम अनुसार सिचुएट कर लें वन टू थ्री फोर, तो A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. तो कुछ 26 अक्षर जो होते हैं वर्णमाला के, उसको मुझे याद रखना है कि वन में कौन आता है, फाइव में कौन आता है, ट्वेल्व में कौन आता है। तो इस तरह से क्रमबद्ध मुझे याद रखना है। आपको रटने की इसको ज़रूरत नहीं है, आप इसको प्रैक्टिस करोगे, दो चार बार पांच बार प्रैक्टिस करोगे तो ये ऑटोमेटिकली आपके जितने भी नंबर से जुड़े हुए हैं अंग्रेजी के वर्णमाला, जिससे भी जो जुड़े हुए हैं वो आपको समझ में आ जाएगा। कुछ कुछ इसमें है जो ट्रिक्स के अकॉर्डिंग आप चाहो तो याद कर सकते हैं। जैसे ए फॉर ए वन होता है, हम लोग जानते हैं कि ए वन का बोध कराया जाता है इसमें, है ना। उसी तरह फिर बी ग्रेड का, यानी कि हम लोग बोलते हैं सेकेंड नंबर को, ऐसे आप लोग तीन चार पाँच तो ऐसे याद रख लोगे, क्योंकि A B C D E F G यहाँ तक आपको ईजी रह जाएगा। जी को कुछ किस तरह से लिखता है, ये सब ट्रिक्स मैंने अब खुद से ही बनाया हुआ है, आप चाहो तो आप खुद बना सकते हो। तो देखिए इसका जो जी का ये जो टेंगल है, इसको जब आगे बढ़ा दिया जाए तो ये सेवन टाइप का दिखता है, या तो जी सेवन सम्मेलन भी याद रख सकते हो आप। अगर एच बनाना है, एच ये देखिए इसके चारों ओर को घेर देंगे तो एट बन जाएगा, आठ की तरह दिख रहा है तो एट हो गया। जब नाइन बनाना है तो नाइन को कुछ इस तरह से घेर देंगे तो नाइन टाइप का दिखेगा, है ना। तो इस तरह से कुछ कुछ ट्रिक्स होता है। जैसे टी ट्वेंटी मैच हो गया, टी ट्वेंटी पहले तो अपना जो नाम का अक्षर होता है उसको आपको याद रख लेना है, चाहे जिसमें भी हो, है ना। और हम लोग नेक्स्ट फिर क्लासेस में इसको बहुत ही आसान तरीके से ट्रिक्स भी बता देंगे कि किस तरह से आप याद रख सकते हैं। अगर आपको याद हो गया है तो वेरी नाइस, अगर नहीं हुआ है तो आपको इसको रटने की ज़रूरत नहीं है। आप तीन चार बार जब क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे तो आपको डेफिनेटली ये याद हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट। देखिए जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम लोग इसको हम लोग कोडिंग और डिकोडिंग करेंगे तो इंजॉयटी यहाँ पे लिखा हुआ है, E N J sorry E N लिखा हुआ है, E J O T Y, इजॉयटी ये लिखा हुआ है। तो इसको आपको कोडिंग और डिकोडिंग करना है। तो इसको क्रम अंक से हम लोग इसको पहले कंपेयर करेंगे कि ई का जैसे फाइव होता है, जे का जैसे टेन होता है, ओपेंद्रा यानी कि पंद्रह होता है, टी ट्वेंटी मैच यानी ट्वेंटी होता है, वाई का हम लोग ऐसे भी जानते हैं कि ट्वेंटी फाइव होता है क्योंकि लास्ट सेकेंड लास्ट अक्षर होता है, है ना। तो इस तरह से कोडिंग कर लेंगे तो आपका वो डिकोड हो जाएगा, है ना। इसके बाद नेक्स्ट वर्णमाला के अक्षर के अनुसार जो भी आपका मान या वैल्यू दिया होता है आप उसको इजीली यहाँ पे कैच कर सकते हो। जैसे कि कैसे एग्जाम्पल कैसे आएगा, अंग्रेजी वर्णमाला में आपके बाएं से बाईसवां अक्षर कौन सा है, ठीक है। ये आपको एक तरह से ट्रिक है कि पूरा इजॉइटी याद करके आपको पूरा कि पाँच के बाद दस के बाद पंद्रह के बाद बीस और पच्चीसवां इस तरह का अक्षर या जो भी आपका लेटर्स आता है आपका कुछ इस तरह से हम लोग सजा सकते हैं इसको, ठीक है। अभी ये चीज़ पूछा जा रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से बाईसवां, बाएं से बाईसवां यानी कि इधर हो गया आपका दाहिना और इधर हो गया आपका बायां, है ना। इस तरह से ले सकते हैं। तो एक इधर से राइट हो गया और इधर से आपका लेफ्ट हो गया। आप चेक कर सकते हो आपका राइट एंड लेफ्ट जैसे भी होगा। तो बाएं से यानी कि इस साइड से अगर हम लोग जाएंगे तो बाईसवां, बाईसवां नंबर में तो हम लोग एक जानते हैं टी ट्वेंटी, टी ट्वेंटी हम लोग जानते हैं यानी टी का वैल्यू होता है ट्वेंटी, तो टी में टू जोड़ देंगे तो T P Q R S T U and V, देखिए दो जोड़ देंगे तो कितना आएगा, वी आएगा, यानी कि बाईसवां नंबर पे क्या होगा, वी होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको ज़रूरत पड़ सकती है, आपको पूछा जा सकता है या तो फिर डायरेक्टली आपको कुछ निकालने को दिया जा सकता है, तो वो सब भी हम लोग अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगर बोला जाता है कि दाहिना से चौथा नंबर में निकालिए तो Z U V U V W X Y Z, तो देखिए चौथा एक दो तीन चार, ये वाला आता आपका, समझे। तो इस तरह से टर्म से हम लोग इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, इस तरह से हम लोग बता सकते हैं कि हाँ ये है, ओके। तो जितना भी सांकेतिक भाषा है, प्रश्न को हल करते समय अक्षर के विपरीत अक्षर की भी ज़रूरत पड़ती है। जैसे आपसे पूछ दिया जाएगा कि ई का विपरीत अक्षर कौन सा है, तो आपको वहाँ पे बताना पड़ेगा। तो देखिए हम लोग विपरीत अक्षर भी एक बार हम लोग याद कर लेंगे कैसे। तो ए का जेड, बी का वाई, आप इसको बॉय याद रख सकते हैं, ठीक है ना। सी का एक्स, डी का डब्ल्यू, ई का वी, इस तरह से आप याद रख सकते हैं ये सारे टर्म को। के का P, L O, M N, आपस में ये। तो कोई कोई बच्चे क्या करते हैं, जब भी एग्जाम में जाएंगे वो क्या करेंगे, लिखना स्टार्ट कर देते हैं A B C D E F G H I J K L M. अब यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट कर देंगे, ये देखिए आम बच्चे ऐसे करते हैं, लेकिन आपको ये सब नहीं करना है। आपके लिए बहुत ही आसान tricks मैं लेकर आया हूँ, आपको याद हो जाएगा। तेरह हो गया, यानी कि ट्वेंटी सिक्स होता है, ट्वेंटी सिक्स का तेरह हो गया। अब उल्टा करके लिखना स्टार्ट करें, L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. इस तरह से टर्म्स के अकॉर्डिंग आप लिख सकते हैं। उसका अपोजिट भी हो गया यहाँ पे, ओके, अपोजिट भी हो गया। तो इस तरह से आपको कोई ना कोई एक विधि रख के याद रखना है। अगर आपको यहाँ से कोई भी नंबरिंग याद है, जैसे सपोज कि यहाँ पूछ लिया कि वाई आई का अपोजिट क्या है, तो 27 में आई का वैल्यू को आप घटा देंगे तो डेफिनेटली आपको वो वाला वैल्यू मिल जाएगा। आप चेक कर सकते हैं, है ना। 27 में आप घटा सकते हैं तो आपको मिल जाएगा। जैसे जेड का अपोजिट पूछा जाएगा, जेड का अपोजिट, तो जेड तो खुद 26 नंबर में है, तो 27 में 26 घटा देंगे, यानी कि अपोजिट 1, यानी कि ए होगा इसका आंसर, समझ रहे हो? तो इस तरह के टर्म्स को आप लोग कोरिलेट करके भी निकाल सकते हैं। अगर समझ में नहीं आ रहा है तो एक बार फिर से पॉज करके फिर से पीछे की ओर, कुछ सेकंड्स पीछे की ओर जाकर आप देख सकते हैं, इजीली समझ में आ जाएगा। और फिर भी आपको कोई भी वैसा क्वेश्चन से लग रहा हो कि आप <laughs> पूछ सकते हैं कि ये वाला क्या आंसर है, इसका क्या आंसर है, तो आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। आते हैं आगे। अभी देखिए जैसे कि यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया कि अंग्रेजी वर्णमाला में अक्षर एस का विपरीत अक्षर क्या होगा। तो एस का हम लोग ऐसे टी ट्वेंटी जानते हैं, P Q P Q R S T ऐसे करके होता है ना, तो टी का हम लोग ट्वेंटी जानते हैं, तो एस का डेफिनेटली नाइनटीन हो जाएगा, समझ रहे हैं, नाइनटीन हो जाएगा। अदरवाइज आप इसको ऐसे भी निकाल सकते हैं, नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में आप अगर इसको माइनस करेंगे नाइनटीन को तो कितना आएगा, एट आएगा, ठीक है, एट आएगा आपका। तो उसका अगर अपोजिट आपका पूछा जा रहा है तो ट्वेंटी सेवन में नाइनटीन माइनस कर देंगे तो एट किसका होता है, एच का होता है। आप कुछ इस तरह से दिखेगा, ये देखिए एट को कुछ इस तरह से इधर से इरेज कर दीजिए तो एच टाइप का दिखेगा, तो वो आपको निकल गया, इजीली निकल गया। अब अगर आपका यही उल्टा पूछ दिया जाता कि एच का वैल्यू निकाले, एच का अपोजिट क्या होगा, तो एच का हम लोग जानते हैं एट, यानी कि ट्वेंटी सेवन में हम लोग एट माइनस करेंगे तो नाइनटीन आएगा। नाइनटीन किसका होता है, तो एस का होता है। हो गया, इजीली निकल गया। तो इसी तरह से coding decoding के लिए ये बेसिक बताया जा रहा है पहले कि ये बेसिक कंप्लीट हो जाएगा तो आप लोग बहुत ही आसानी से बना सकते हैं ये चीज़ को। अभी देखिए जैसे एक और सवाल है, अलग-अलग टाइप्स का यहाँ पे आपका coding decoding में पूछा जाता है, तो ये पहला टाइप का है, इस टाइप का आपका एग्जामिनेशन में पूछा जाता है।
अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर पी तथा एन के विपरीत अक्षर क्या होगा? तो पी का हम लोग क्या जानते हैं, पी का हम लोग कुछ जानते हैं? अगर आपको याद नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप रिलैक्स रहिए। अभी क्या करना है, एक एन का भी हमको जानना है, एन का भी जानना है और पी का भी जानना है। तो एन का तो समझ में आ गया क्योंकि एन एल एम एन होता है तो फोर्टीन होगा इसका, ठीक है। पी का हमेशा सोलह साल की प्रिंसेस याद रखिएगा, इसका ट्रिक होता है सोलह साल की प्रिंसेस, पी फॉर प्रिंसेस या प्रिंस भी लगा सकते हैं, सोलह साल का प्रिंस। तो पी का सिक्सटीन होता है ऐसे, अदरवाइज आप टी ट्वेंटी से चार घटा लेंगे, एक दो तीन चार, तो यहाँ सोलह हो जाएगा आपका, है ना। आप इस ट्रिक से भी याद रख सकते हैं। तो अभी ट्वेंटी सेवन में सिक्सटीन माइनस करेंगे तो कितना आएगा, समझ रहे हैं? तो जितना भी आंसर आएगा वो आपका के आ गया, अपोजिट हो गया पी का। फिर एन का, फिर ट्वेंटी सेवन में आप फोर्टीन माइनस करोगे थर्टीन, यानी कि एम आ जाएगा। ओके, तो ये आपका इस टाइप का क्वेश्चन आपका पूछा जाता है और डायरेक्ट आपके आंसर आते हैं। अभी देखिए कि पहला प्रकार का इस तरह से coding decoding में पूछा जाता है। जैसे एग्जाम में कैसे पूछा जा सकता है, संकेत में दिए गए अक्षर अपने स्थान से आगे बढ़ते हैं, यानी फॉरवर्ड सीक्वेंस पैटर्न के बारे में पूछा जाता है। जैसे कैसे, जैसे एक एग्जांपल हम लोग ले रहे हैं कि किसी सांकेतिक भाषा में एच ए एन डी को आई बी ओ ई कहा जाए तो एस I L के को क्या कहा जाएगा। यहाँ पे हम लोग मीनिंग बाद में निकालेंगे, पहले हम लोग देखेंगे कि सीक्वेंस क्या दिया हुआ है। तो यहाँ एच ए एन डी जैसे मैं बना रहा हूँ इसी तरह से आप भी एग्जाम में बनाइएगा, बहुत ही आसान है। इसको इस तरह से लिख लेना है। इसके बाद इसको क्या लिखा जाता है, आई बी ओ ई लिखा जाता है। तो एक बार हम लोग देख लेंगे, A B C D E F G H के बाद जब प्लस वन करेंगे तो आई आएगा, यानी कि इधर की ओर प्लस वन हो रहा है। ए के साथ फिर प्लस वन करेंगे तो बी आएगा, एल एम एन ओ यानी फिर से यहाँ पे प्लस वन करना है, और डी के बाद ई यानी फिर से प्लस वन करना है। यानी कि सभी अक्षर में, सभी लेटर में हम लोग प्लस वन कर दे रहे हैं तो जो भी आंसर आ रहा है वो आंसर हो जा रहा है। तो अभी पूछा जा रहा है कि सिल्क का क्या लिखा जाए, तो सिल्क हम लोग इस तरह से लिखते हैं। तो सिल्क में एस में प्लस वन करेंगे, आई में प्लस वन करेंगे, फिर एल में प्लस वन करेंगे, फिर के में प्लस वन करेंगे। तो एस में प्लस वन करेंगे तो P Q R S T, T आएगा, आई के बाद जे, एल के बाद एम और के के बाद एल। तो ये आपका आंसर हो गया, है ना। बहुत ही आसान है, आप लोग एक बार प्रैक्टिस करोगे तो डेफिनेटली आप लोग इतना अच्छा बन जाएगा, आप लोग इतना कॉन्फिडेंटली इसको बना पाओगे कि आपका क्वेश्चन तो छूटेगा ही नहीं।
कभी नहीं छूटेगा आपके। और बहुत ही कम समय में आपको ये बनाना है, क्योंकि बहुत ही आसान रहता है। लगभग 99% स्टूडेंट इसको बना लेते हैं एग्जामिनेशन में। आपको समय बचा के इसको बना के आगे बढ़ना ताकि दूसरे क्वेश्चंस में आप ज़्यादा समय लगा सके। ओके, तो अभी दूसरा टाइप का कैसे, अभी बैकवर्ड टाइप से अगर हम लोग आते हैं तो ये क्या बोल रहा है कि राइट को हम लोग बी ओ एच एस डी कहा जाए, ठीक है, तो एम आई जी एच टी को क्या कहा जाएगा। तो अभी चलते हैं इसके बारे में भी हम लोग देखते हैं। देखिए क्या लिखा गया है कि W R I T E, meaning पे हम लोग बाद में जाएंगे, पहले देखेंगे कि क्या है यहाँ पे, ठीक है ना। कभी-कभी ये मीनिंग से अनमीनिंगफुल भी वर्ड्स यहाँ पे लिखा हुआ रहता है, कोई वर्ड ज़रूरी नहीं है कि वही वर्ड मिलेगा आपको। तो देखते हैं डब्ल्यू वी, इसके बाद ओ एच एस डी। आप अगर गौर से देखें तो इसके एक माइनस करने पर, डब्ल्यू से एक माइनस कर देंगे तो वी आता है, आर से एक माइनस कर देंगे तो ओ आता है, आई से एक माइनस कर देंगे तो एच आता है। यानी कि सभी टर्म में एक एक माइनस किया गया है। आपको यही चीज़ समझना है। तो अब बोला जा रहा है कि माइट का क्या लिखा है, एम आई जी एच टी, तो अभी इसका एक माइनस करेंगे हम लोग, है ना, एम से एम का एक माइनस करेंगे, ओके, इसके बाद आई से फिर एक माइनस करेंगे, ओके, तो एम का एक माइनस करने पे एल आएगा, आई का एक माइनस करने पे एच आएगा, जी का एक माइनस करने पे एफ आएगा, एच का एक माइनस करने पे जी आएगा, और यहाँ पे क्या है, टी है, टी का एक माइनस करने पे एस आएगा। यही आपका आंसर हो गया। तो इस तरह से सीक्वेंस आपका किया जाता है, ठीक है। अभी हम लोग नेक्स्ट किसी तरह और अन्य तरह का कोई क्वेश्चंस पैटर्न पूछा जाता है तो वो सब भी डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम लोग इसका पूरा पैटर्न वाइज क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। हम लोग प्रीवियस ईयर में क्या आया हुआ है, चाहे वो ssc में हो, एनटीपीसी में हो, कैसे सॉफ्ट लेवल होता है, कैसे मॉडरेट लेवल होता है, कैसे हार्ड लेवल होता है, सभी के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। और आप अगर 10-12 टाइप का क्वेश्चंस को अगर आपने कंटिन्यूसली उसको प्रैक्टिस में ला लिया, कर लिया, तो ये डेफिनेटली आप लोगों के लिए बहुत ही आसान हो जाएगा ये चीज़, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद बोला जाता है अपने स्थान से दो या दो से अधिक आगे या पीछे जाना। देखिए यहाँ तो अभी हम लोग एक एक आगे या पीछे जा रहे थे, प्लस या माइनस हो रहा था, तो अब क्या करेगा, ये रैंडम सीक्वेंस कर देगा, कभी दो आगे चला जाएगा, कभी तीन आगे चला जाएगा, कभी चार आगे चला जाएगा। इस तरह के सीक्वेंस को ये रैंडमली बनाएगा, तो फिर कैसे उसका आंसर आता है उसको भी देख लेंगे हम लोग।
ये बोल रहा है C H A I R को कुछ इस तरह से लिखा जाता है, तो L I ji H T को क्या लिखा जाएगा, है ना। तो इसी तरह के आप भी इसको इजीली कर सकते हैं। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर क्या होगा नीचे, कि इसका सीक्वेंस में कैसे आगे पीछे है, यानी कितना आगे कर दिया गया है और कितना पीछे कर दिया गया है। इसका कमेंट में आंसर आप दे सकते हैं अगर समझ गए तो, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट में हम लोग फिर बात करते हैं। अब प्लेस को चेंज कर दिया जा रहा है। देखिए यहाँ पे लिखा जा रहा है M O T H E R S, ठीक है। तो अभी देखिए इसका प्लेस को चेंज कर दिया जा रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, इस तरह के प्लेसेस को चेंज कर दिया जाता है। अभी देखिए सातवां नंबर पे एम लिख दिया गया, फिर O T H E R M O T H E R S, कुछ इस तरह से लिख दिया गया है। तो अब बो, बोल रहा है कि ये B R O U G H T को क्या लिखा जाएगा, यानी कि B R O U G H T को क्या लिखा जाएगा, तो लास्ट में बी जाएगा, B R O U G H T, कुछ इस तरह से आंसर होगा इसका, है ना। तो इस तरह के आपको कोडिंग और डिकोडिंग में आपको बताया जाएगा और इस तरह से आपको सॉल्व करना है। इजीली है, इजी, बहुत आसानी से सॉल्व होगा, ठीक है। हम लोग जब क्वेश्चंस करेंगे तभी भी आप लोगों को भी लगेगा कि बहुत आसान है, ठीक है। तो किसी भाषा को कुछ इस तरह से लिखा गया, B R E A K T H R O U G H, इसको कुछ इस तरह से लिखा गया है। तो बोला जाता है कि D I S T R I B U T I O N को कैसे लिखा जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग कैसे लिखा जाता है। बी आर ई ए के, यहाँ के ब्रेक और ये थ्रू, इसको कुछ इस तरह से लिखा गया है। देखिए B R E A K T H R O U G H, इसको कैसे लिखा जा रहा है, तो इसको यहाँ पे चेंज कर दिया जा रहा है इन दोनों दोनों को। यहाँ पे देखिए आर के जगह बी के जगह में आर और आर के जगह में बी लिख दिया गया। फिर इसको आपस में चेंज किया जा रहा है ए और ई को, फिर इसको आपस में चेंज किया जा रहा है यानी कि टी और के को, फिर इसको, यानी कि दो दो का पेयर बनाया जा रहा है और उसको आपस में उलट पुलट दिया जा रहा है, ठीक है, यानी कि रैंडमली उसको चेंज कर दिया जा रहा है। तो डिस्ट्रीब्यूशन में कैसे होगा, तो डी दो हम लोग ले लेते हैं तो आई एंड डी ले लेंगे, फिर दो को हम लोग यहाँ पे चेंज करेंगे तो टी एंड एस ले लेंगे, फिर यहाँ पे हम लोग चेंज करेंगे तो बी एंड आई ले लेंगे। इसी तरह से आपका सीक्वेंस आपका बनता चला जाएगा। एक बार अगर आपने सीक्वेंस सिचुएशन और सीक्वेंस को पकड़ना स्टार्ट कर दिया, आपका क्वेश्चन वहीं पे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है।
अभी देखिए एक और सवाल है यहाँ पे, शब्द में प्रयोग किए गए जो भी बाय अपोजिट लेटर और अपोजिट यूज्ड इस तरह से यूज़ किया जा रहा है। तो जैसे किंग को पी आर एम टी लिखा जाएगा, यानी कि के I N G ये है ना, इसको लिखा गया है पी आर एम टी, तो बोला जा रहा है R A I N, rain को क्या लिखा जाएगा। तो इसका अपोजिट जो होगा, अपोजिट निकालने आपको सीखना पड़ेगा, इजीली सीख जाओगे आप, दो चार बार प्रैक्टिस करोगे सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले ए का तो हम लोग जान रहे हैं जेड है, ओके। आई का नाइन होता है, नाइन को ट्वेंटी सेवन में माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, जितना भी बचेगा आपका यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, एन का एम होगा, सीधी बात है। और क्या चेंज करने को बोला गया है, पी, पी के बाद आता है क्यू, क्यू के बाद आता है आर एस टी, ठीक है, यानी कि आर का एटीन हो जाएगा, ओके। तो 18 में 27 माइनस करेंगे तो इस तरह से जो भी आपका आंसर आएगा, तो आई आ जाएगा इसका नाइन, इसमें माइनस करेंगे तो नाइन आएगा, तो नाइन आई का होता है। आई का उल्टा अगर हम लोग कर देंगे तो 27 में माइनस नाइन करेंगे तो आर हो जाएगा, ओके, 18, तो ये आपका आंसर आएगा, ठीक है। तो ये विपरीत मान का यानी कि अपोजिट लेटर्स का हम लोगों का यहाँ पे इस तरह से coding decoding किया गया है। अब ये एनालॉजी के अकॉर्डिंग किया जाएगा। कैसे किया जाएगा, बी एल ए डी ई को लिखा गया है S P T F A, okay. तो बोला जाता है बी ए एल ई को क्या लिखा जाएगा, तो आप देखिए गौर से कि बी का वैल्यू क्या लिखा गया है एस, एल का वैल्यू क्या लिखा गया पी, ए का वैल्यू फिर टी, इसके बाद डी का वैल्यू एफ और ई का वैल्यू ए। ये एनालॉजी के अकॉर्डिंग होता है। एनालॉजी को हम लोग नेक्स्ट क्लास में भी थोड़ा सा समझेंगे। यानी कि कोई भी पैटर्न का यहाँ पे पालन नहीं हुआ है, कोई भी पैटर्न नहीं है, लेकिन उसका वैल्यू दे दिया गया है। तो दैट मीन्स अगर इस तरह का सवाल होगा तो डेफिनेटली यहाँ पे जो भी लेटर्स होंगे उसी के अकॉर्डिंग उसी लेटर्स को कुछ छांट के यहाँ पे आपका क्वेश्चन में पूछा जाएगा। तो देखिए बी यहाँ है, यहाँ भी बी है, ए यहाँ पे है, यहाँ भी ए है, एल ई सब यहाँ पे है। तो इसको वैल्यू कैसे लिखा जाता है, बी का वैल्यू एस लिखा गया तो एस लिख दो, ए का वैल्यू क्या लिखा गया है यहाँ पे, ए का वैल्यू लिखा गया है टी, तो यहाँ टी लिख देते हैं। फिर है आपका एल, एल का वैल्यू क्या लिखा गया है पी, एस टी पी, और फिर से ई का वैल्यू, ई का वैल्यू ए लिखा गया, तो ये आपका आंसर होगा। इसमें कोई सीक्वेंस नहीं था, ये कोडिंग एनालॉजी के आधार पर किया गया है, ओके। तो इतना ही आज हम लोग पढ़ते हैं इस क्लास में, यानी कि ये पार्ट वन है। पार्ट टू में और भी बेहतर ढंग से आपको समझाएंगे कि किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं और किस तरह से आपको वो सॉल्व करना है। तो अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ये चैनल आपके हर एक EXAM से एग्जामिनेशन से रिलेटेड कोर्सेज को फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध कराती है और साथ ही साथ आपको यहाँ पे बहुत सारे प्रैक्टिस सेट्स और प्रैक्टिस करने का बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स भी आपको मिलेंगे। और सभी चैप्टर्स के आपको यहाँ पे और सभी सब्जेक्ट्स के, चाहे वो जी के जी एस हो, जी के हो, जी ए हो, यानी कि जी एस हो, ठीक है, जनरल अवेयरनेस हो, करंट अफेयर्स हो, ये सब सारे यहाँ पे चैप्टर्स और सारे यहाँ पे सब्जेक्ट्स यहाँ पे प्रिपेयर किया जाता है। चाहे वो अर्थमेटिक, मैथमेटिक्स वगैरह कुछ भी हो आपका, सारे सब्जेक्ट्स को यहाँ पे डील किया जाता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। आप हमारे प्लेलिस्ट पे जाके भी देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में बहुत ही अच्छे तरीके से फिर से कुछ नए तौर तरीके और टिप्स एंड ट्रिक्स सीखने के लिए। बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए thank you so much and all the very very best. Keep practicing, keep studying and keep smiling. Thank you so much.